आज हम आपको सिखाने जाए चिकन मलेटिक का उसके लिए हमें लागेगा एट की बूब में कटा हुआ बॉर्नेस चिकन दाही चिंजर गालिक पेस्ट निम्बू का रफ और हरी मेज की पेस्ट और यह वाइट पेपर पाउडर और नमक और क्रीम और कॉन्प्लोर और ओनियन जिंजर गालिक पेस्ट एक बड़ा चमच भरके और जाही लेंगे दो तीस पना में जाही लिया है और एक बड़ा चमच भरके लिम्बू का जूस एड करेगी और वाइट पेपर पाउडर और आधी तीस्पना में दिल आए और टेस अनुचार नमक और करेंगे और क्रिस्पिनेस के लिए कॉन्प्लोर और करेंगे हम एक बड़ा चमच भरके और हरीमेच लिए हो भी यड़ करेंगे और यह क्रीम एड करेंगे हम दो चमच और यह अथिस्पिने निया था वह अट आप देख सकते हैं और इसको इसको क्रेंगे अच्छे से अच्छे नियूस्ट आप देख सकते हैं और इसको और इसको मिस्ट करके इसको ढाग के हमें आदे घंटे के लिए चूड़ना है उसको मेरेट के लिए जाके चाफ लेवर आए देखो फ्रेंड आदा घंटा हो चुका है हमारा उसको यह बांपुश्टिक लिया है हमने आप देख सकते हैं इसमें हम चिकन टिक का तो पुराएंगे अंदर डालेंगे इसको हमें बीच में थोड़ा थोड़ा गयप रखना है इसको पकने के लिए ने तो चिकन कच्चा रह सकता है हमारा आप चाहिए तो छे डाल सकते हैं वहना तीन भी डाल सकते हैं पीस आपके बांबुश्टिक में इतना आया इतना और हमने पेन गरम करने के लिए रखा था उसमें हम तेल एड़ करेंगे तीन चमच भरके तो उसमें हम यह चिकन को अंदर रखें तो उसको शेक ने बिचेंगे चारो तरह समय शेकना है पर एक बाद शेकने को एक साइट उसके बाद तन कीजिए अब दुट्रा बनाएंगे इसको पहले वाले को संद करते हैं आप देख सकते हैं गोल्डन कलर आ चुका है यह मसाला महा बचा था वह उपर लगा देंगे कुछ भी हमें वेस्ट नहीं करना है वापस लगा देंगे उसके उपस इसके बाद हम कीची की साइट भी लगा देंगे इसके बाद हम तींचा मीट के लिए हमें बटर लगा के बटर ग्रीज करेंगे हम उसके उपर इसके बाद उसको हम सीखेंगे यहां के तील के उपर अच्छे से बड़र एप्लाइ करना है हमें चारो बाजू इसको बुमा चारो बुक्त साइड़ा में यह करना है ग्रीज़ इसके पास मेट के लिए ग्रीज़ करेंगे इसके जादा नहीं तीन से पास मेट के लिए देखो फ्रेंड यह ग्रील हो चुके है उसको फ्लेट में इंकालेंगे अगर आपको यह हमारे रिसी पर अच्छी लगे तो आप हमारे वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करो वीडियो देखने के लिए थेंक्यू